तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंबॉक्सिंग हमारे टेपल लैंब की जिसे मैंने आमाजोन से मगाया है जैसे यहां पर इनोने लिख रखा है काच का समान पर इनोने काफी अच्छी से इसकी पैकिंग गई पार के आम यहां कंकर मे मामा से औरेऋ यहां अनोने काच के यहां जोन्स में चाल ईए तो अब देख सकते हैं यह हमारा लंप है और यह काफी इच्छा साइज है इसका जो साइज मैं एक्सपेक कर रहा था वही साइज उन्होंने दिया है और यह देखने में काफी खुबसूरत है जो मेरे को काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है इसका स्टफ है इसमें इन्होंने कोई लाइट नहीं दिये तो मुझे इसमें एक लाइट लगाना पड़ेगा तब जाके ये लैम्प ग्लो गरेगा और इसकी वायर जो इन्होंने दी है वो अगर आप देख सकते हैं तो अच्छी खासी लंबी वायर है तो वायर की टेंशन नहीं है वायर मेरे ख्याल से युन्होंने दो मीटर के आपस ये वायर दी है और इसमें एक अन-अफ स्विच भी है जो कि एक अच्छी बात है तो मेरे लिए तो ये लैम्प देखने में काफी अच्छा लगा मुझे बाकी जबी मैं इसको ग्लो कर लूँगा तो मैं आपको ग्लो करके भी दिखा दूँगा कि लैम्प ग्लो करने के बद कैसा लगता है कि दोस्तों यसा देख सकते हैं मैंने इस लैंप की अनबॉक्सिंग करी है यह हैंडिक्राफ्ट एंटीकल टेबल लैम्प है और अग्र आप देख सकते हिसके खुबसूरती मैंने इसमें लाइट जूरोबोट का बल्ब लगाय हुए उसके बाद इसकी खुबसूरती देख रखने में और इसको आप अगर आपके पास साइट टेबल है तो इस पर रख सकते हैं और यह बहुत ही प्यारा रोयल सा लोग दे रहा है तो आई होप कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और इस लाम को पर्चेस करने का लिंक भी मैं आप लोगों को अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इससे आप इस लाम को पर्चेस कर पाएंगे और अपने घर की शान बढ़ा पाएंगे तो रैसे ही हमारे वीडियो को देखते रहें लाइक करते रहें सब्सक्राइब कीजिए आपका बहुत धन्यवाद